शाम का समय हो रखा है ऑलमोस्ट और बारिश जैसा मौसम हो रहा है आज विशाखापट्टनम में और इस टाइम पर ना पाइनएप्पल बड़े अच्छे आ रहे हैं। किस किस का फेवरेट है पाइनएप्पल ज़रूर बताना। ये मेरी स्कूटी खड़ी है, मैं आई हूँ सामान लेने। इसके बाद मैं जाऊँगी घर और बनाऊँगी बहुत टेस्टी खाना। तो आज मेरे बच्चों ने बोला कि मम्मा आज आप Rajmachawal बनाना, बहुत दिन हो गए तो वही मैं बनाने जा रही हूँ। आपके साथ भी फटाफट वाली रेसिपी दूँगी, जैसे कभी आप बाहर चले गए या आपके पास समय ना हो तब आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। दो दूँगी, एक चावल वाली और एक Rajma वाली। चावल का रेशो तो मैं ऑलरेडी कई बार बता चुकी हूँ, लेकिन आज मैं आपको बढ़िया वाले टेस्टी से Rajma जो फटाफट बनते हैं डायरेक्ट कुकर में और स्वाद ऐसा जैसे आपने बहुत काढ़ काढ़ के ने बनाया हो, बड़े मज़ेदार बनते हैं ये। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले ले लेना है प्याज और प्याज को ऐसे स्लाइसेस में कट कर लेना है। तो जब भी आप Rajma बनाए ना कुकर में अगर आप बना रहे हैं, मेरे तरीके से अगर आप बना रहे हैं, तो इसमें ना हमें प्याज ऐसे स्लाइसेस में चाहिए और दो प्याज कट कर लेना है। और अभी सावन का महीना शुरू होने वाला है तो ये प्याज हमारे घर में बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो मेरे बच्चे मरे जा रहे हैं, मम्मा प्लीज़ एक बार Rajma बना दो, एक बार Rajma बना दो, फिर प्याज नहीं खा पाएँगे। मैंने कहा ठीक है भाई बना देते हैं Rajma. तो मैंने यहाँ पर प्याज कट कर लिया है, दो प्याज मैं कट करूँगी। साथ में मुझे बिल्कुल फाइन चॉप करके अदरक चाहिए। इस रेसिपी में अदरक कद्दूकस करके नहीं चलेगा, ना ही अदरक का पेस्ट चलेगा। एकदम बारीक बारीक जो अदरक हम कट करते हैं ना, और जब अदरक का वो छोटा सा टुकड़ा मुँह में आता है, जैसे मेथी दाना होता है ना, इतने छोटे छोटे साइज का कट करना है। और जब वो मुँह में आएगा ना Rajma खाते हुए गाइस मज़ा आ जाएगा आपको, बहुत ही शानदार फ्लेवर आता है। अब टमाटर लेने, और हाँ टमाटर से याद आया भाई साहब क्या प्राइस चल रहा है, मेरे यहाँ अभी भी एटी रुपीज़ किलो है, सौ भी हो गया था एक बार तो। अब बारिश के दिनों में बारिश हो या ना हो सब्जियाँ बड़ी महँगी हो जाती हैं। सारी सब्जियों ने आसमान छू रखे हैं, चाहे आलू हो या प्याज, बहुत महँगी है। तो ऐसे में दाल, Rajma, छोले ये सभी बनता है। वैसे भी बोलते हैं कि जो गर्म बारिश का मौसम होता है उसमें हरी सब्जियाँ अवॉइड करें, कीड़ा वगैरह बहुत आता है। तो गोभी वगैरह खाने को तो मन नहीं करता, पर हाँ जैसे त्यौहार शुरू होंगे तब मन करेगा कि आलू गोभी बनाई जाए। बाय the way ये है Rajma जो मैंने भिगो रखे हैं और मैंने लिए हैं ये पहाड़ी Rajma. ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं नमक वाली जी से लेती हूँ ये Rajma, इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सीधा पहाड़ों से आता है। ये देखिए कच्चे ऐसे होते हैं, लाल मतलब मल्टी कलर टाइप होते हैं गाइस, इतने स्वाद बनते हैं ये। ये सीधा उत्तराखंड से आते हैं, मुझे तो बहुत पसंद आए हैं, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड है तो नमक वाली वेबसाइट पर जाके या कहीं से भी आप इंस्टाग्राम वगैरह से चेकआउट कर सकते हैं। तो ये Rajma मैंने रात में भी, रात बोल रही हूँ, सुबह भिगो दिया था और अब मुझे शाम को बनाना था तो मैंने इसको डायरेक्टली धोकर कुकर में डाला। साथ में टमाटर डाले हैं तीन, दो प्याज है, हरी मिर्ची और अदरक बिल्कुल बारीक कट करके यहीं पर डाला। एक मोटी इलायची, दो लौंग, रूटीन के मसाले, हल्दी, मिर्ची, नमक, धनिया का पाउडर, ये मैं ले रही हूँ भोज ब्रांड का। खास बात यह है इनकी बिना लहसुन प्याज के इनके मसाले होते हैं और जैसे अब सावन का महीना आएगा उस पर्पज से मैं इन्हें इस्तेमाल करती हूँ। साथ में मैंने डाला है मेरा होममेड इसमें Rajma मसाला।
साथ में गरम मसाला, थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर और थोड़ा सा काला नमक और तेज पत्ता और नमक और थोड़ा सा मैंने डाला इसमें ऑयल, बस थोड़ा सा डाला है, ज़्यादा नहीं। आप चाहे तो यहाँ पर शुद्ध घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और पानी डाल देंगे ज़रूरत के हिसाब से और मीडियम हीट पर इनमें हम छः से सात सीटी लगा देंगे। मध्यम आंच पर लगाइएगा, मीठी मीठी सी आंच में जब ये पकेंगे बहुत ही बढ़िया क्रीमी टेक्सचर के Rajma बनेंगे। Rajma कई तरीके के आते हैं, लेकिन कुछ Rajma ऐसे होते हैं जो बहुत क्रीमी बनते हैं। छः से सात सीटी के बाद मैंने ढक्कन खोला and look at the rajma. भी आपको ऐसा लग रहा कि अरे नेहा ये क्या बना लिया, लेकिन अभी मैजिक आप आगे देखना कितने बढ़िया बनते हैं ये। तो जो खड़े मसाले डाले थे हमने, जैसे कि मोटी इलायची और तेज पत्ता, लौंग, ये सब हम बाहर निकाल देंगे और चमचे से हम इस तरीके से ना मैश करेंगे। ऐसे ही मैश करना, एकदम क्रीमी टेस्टी सा टेक्सचर पकड़ लेंगे ये। अब शुद्ध घी गर्म कर लेना, इसमें बढ़िया फ्लेवर वाला हींग डालना, थोड़ी सी अजवाइन गाइस मेरे कहने से, और थोड़ा सा ज़ीरा, और बिल्कुल मतलब कूट के, फ्रेश कूट के लहसुन अगर आप खाते हैं तो डालना। और जब लहसुन लाल हो जाए तब गैस की फ्लेम कर देना है बंद और डाल देना है कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और ये शुद्ध घी का तड़का गर्मा गर्म Rajma में मिला देना। और भाई साहब इस टाइम पर खुशबू, ओ माय गॉड। अगर आप यहाँ पर गार्लिक नहीं खाते हैं तो आप इसमें बढ़िया फ्लेवर के हींग का तड़का लगाना गाइज, बहुत ही शानदार फ्लेवर आएगा। अंत में कसूरी मेथी, थोड़ा सा मेरा होममेड गरम मसाला और ढक्कन लगाकर 10 मिनट रख देंगे। तब तक मैंने चावल भी बना लिए हैं। चावल बनाने के लिए एक कप अगर आप चावल लेते हैं तो उसमें आपको डेढ़ कप पानी डालना है और 15 मिनट के लिए भिगो के रख देना है। फिर हाई फ्लेम पे कुकर में एक सीटी लगा देनी है, स्टीम नहीं निकालना है। तो मैं राइस ऐसे ही बनाती हूँ। तो चावल भी बन चुके हैं हमारे and look at the rajma guys, कितना बढ़िया बना है ये, बहुत टेस्टी बना है, मेरे बच्चों को बहुत पसंद आता है ये। मतलब आपको लग रहा होगा, लेकिन आप एक बार जब बनाकर खाएंगे ना इस तरीके से, तब आप मेरी तारीफ़ नहीं, अपनी तारीफ़, सबकी मतलब भर भर के तारीफ़ आपको मिलने वाली है। इतना स्वादिष्ट बनता है और बनाने का तरीका कितना आसान है। तो सुबह की भागदौड़ में भी अगर हस्बैंड को टिफ़िन देने का प्लान बना रही हैं तो ये आइडिया बहुत शानदार है। इस आइडिया से आप दोनों चीज़ें एक साथ बना सकते हैं और शुद्ध घी डालना बिल्कुल ना भूले, उसका ही फ्लेवर इसमें बहुत गजब का आता है। तो ये प्लेट लग चुकी है, मुंह में पानी आ रहा है वॉइस ओवर करते हुए। बहुत बढ़िया बनता है ये, ट्रस्ट में आप बनाना और फिर खाना फिर मेरे को बताना कि आपको रेसिपी कैसी लगी। आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर आप कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सिल्वर प्ले बटन दिलवा सकते हैं। एक महिला बोल रही थी कैसे भिखारी की तरह नेहा भीख मांगती रहती है कि सिल्वर प्ले बटन दिलवा दो। मैंने कहा हाँ भैया मांगनी पड़ती है, क्या करेंगे।
कोई बात नहीं, अब ये काम तो ऐसा है ना जो आप लोगों की मदद से ही होगा, इसे मैं तो कर नहीं सकती। सभी ऐसे करते हैं, कोई गलत बात नहीं है, ये अपने काम के लिए बोलना पड़ता है। तो गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मुझे आप फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। आपको और आपके बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आती है तो अगेन I am repeating, इसे लाइक कमेंट शेयर आप कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर का Rajma बना है, इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कितना स्वादिष्ट है।
एक चम्मच तो लेना पड़ेगा। किस किस के फेवरेट है rajma चावल कमेंट करके ज़रूर बताना। बड़े स्वाद बने हैं ये। हम्म सुपर, एकदम बढ़िया, मज़ेदार। ईशू खा लो, ईशू गोलू के साथ rajmachawal खा ले।